इस वर हम चर्चा की शुरुवात करते हैं मेरे साथ एक खास मेहमान हरिश चंडजी जुलके हैं पूर आईयस हैं सरस्वागत आपका जनतंत्र टीवी पर हमारे इस कारिकरम पर इस डिवेट में सबसे पहला कमेंट आपका मैं चाहूंगा बड़ी जमेदारी मायावती ने आज दी है आनंद कुमार को और भतीजे आकाश को किस तरीके से सर आप देख रहे हैं क्योंकि पार्टियां तो लगातार भाई भतीजाबाद परिवारबाद का अरोब एक दूसरे पर लगाती है लेकिन आप तो यह खुलकर इस पार्टी में साथ दिख रहा है देखिए इस सुरू से अगर आप मायावती को देखें तो सुरू मायावते बहुजन हिताय तो छलावा है मायावती मैं कहता हूँ कि बसपा मायावती सुखाय मायावती हिताय होके रह गई है इसके अलावा बहुजन का बसपा में कोई कल्यान नहीं है तो शलावा मात रहे धोका है गरीब दलितों को देखिए आप जैसे आपने बताया कि आनंद कुमार मामूली आदमी थे मुझे लगता है कि क्लास थी की कमचारी थे नौइडा में और वह भी अपनी बाहि करोर कुछ आपने बताया तो इसका केवल इनका उदेश यह है मायवती का केवल अपने परिवार का अपना सुक का है दली तो दली तो पीछी जाद के लिए तो महरा हो गए है यह सुरू से मैं कहता हूं कि जिन लोगों ने पार्टी को अपने खून पसीने से सीचा बढ़ा पाया उन लोगों को एकाय करके मायवती ने खिड़की के खिड़की से बाहर फेंकती गई और अब इनके भाई भतीजे उसमें रह गए हैं तो यह तो दुरू भग ही है और देखिए इसी बास से लगाया जा सकता मायवती के बारे में खुद एक बार टाइमस अप इंडिय के पास अर्वों खर्वों की संपत्यों और सौ टाइमस अफ इंडिया मुझे अभी भी याद है वो दस बरस पुरानी कबर है सौ बंगले और फार्म हाउस हो जो चार बात मेरी समझ में नहीं आता कि मुख्यमंतरी की कहां से आमदनी होती है तो कोई आश्यारी की बात नही किया था कुछ लोगों ने सुक्वगार्ट सुरू कर दी तो आनंद कुमार को किनारे कर दिया था फिर भी अपने भाई भतीजे आकास को साथ लिए घूमती थी तो इनका क्योवल सुक और हित क्योवल अपने अपने परिवार अपने में है बहुजन का कुछ लेना देना न जो दोनों को मायावती ने दी हैं आपको लग रहा है कि बहुजन सुकाई बहुजन हिताई की बात करने वाली बियस पी जो की लगातार हम 2012 से अगर हम देखे हैं विधान सभा के जब चुनाव हुए थे उत्तर प्रदेश में तो उस वक्त भी हमने देखा था कि जो बियस बियस पी का ग्राफ हो किस तरीके से गिर रहा था उसके बाद 2014 के लोकसभा के चुनाव हमने देखे खाता भी बियस पी उत्तर प्रदेश में नहीं खूल पाई थी 2017 के विधान सभा चुनाव फिरम ने देखे 19 सीटों पर ही जीच सकी थी उसके बाद लगातार एक के बाद पर कारवाई हो रही है मायावती अब ये सक्ट लेजर में एक संदेश देना चाहती है कि आपको पार्टी के लिए काम करना होगा सवाल मेरा सर ये है कि अगर अब ये जिमेदारी दी गई है आपको लगता है कि जिस तरीके से मैंने आपको बताया 2012 से 2017 तक जो लगातार पा कि यह बसपा का मायवती के राजनीती करियर का अंतिम पड़ा हुआ है अब यह चाहे जितना मायवती कह लें अब इनको रसातल में जाने से कोई नहीं रोक सकता अब धीरे धीरे आपने देखा होगा कि जब 1994 में बसपा का गठन हुआ तो किस तरह से बड़ी संख्या में सभी दली संप्रदा के दलीतों के पर दलीत समाज के चाहे वो चमार हों पासी हों दुसाद हों बल्मी की समाज के लोग जुड़े थे मुसलमान जुड़े थे पीश्री जातियों के लोग जुड़े थे मायवती ने एक एक करके चमार और जातों को छोड़ करके सब को किनारे कर दिया और केवल उसमें वो भी आपने देखा होगा 2019 के चुना में 20-21 परसंट चमार और जाटों ने भी भाजपा को उड़ दिया है तो इस तरह से मायवती एक बसपा जो है केवल मायवती तक सिमट करके रह गई है और पांच बरसों में इसका अंत मैं ये कह रहा हूं मैं भा 2019 में अखिले स्यादव ने बसपा के साथ समझावता करके संजीवनी दे दी नहीं तो 2014 के चुनाओं में जो पार्टी को सुनने मिले थे एक भी लोकसभा में अपने कंडिडेट को नहीं भेज सकी उसके 10 कंडिडेट बेज गये और उसके साथ अखिले स्यादव के साथ भी चलावा करके गट बंधन जो बना था बड़े सोर सरावे के साथ बड़े ताम जाम के बना था उसको भी एक जटके में तोड़ दिया मायवती का इसलिए मायवती ने तोड़ा कि बाई एलक्शन में अगर बाई एलक्शन में अगर उसकी वो अपने कंडिडेट को नहीं का और बाई एलक्षन में बसपा को लड़ाने का मैं नहीं समझता कि कोई और शित था और इनको यह अपने आटा दाल चावल का भाव जब बाई एलक्षन में खड़ा करेंगी कंडिडेट में तो पता लग जाएगा ठीक बिल्कूल इस पर चर्चा आगे हरिश्ट जी जारी और सबाल इसको लेकर भी अज़ार तो पर उठेगा कि परमपरागत जो वोटर था अभी असपी का आखिर वो धीरे साल दर साल क्यों उससे चिटक चिटकता गया क्यों उससे दूर चला गया इसके पीछे की वज़े भी आपसे जानेंगी फिलाले एक छोटे से ब्रेक के ल सवाल हमारा वही था बहुजन से परिवारता क्यों कि यह जिस तरीके से अब सवाल लगातार ब्यस्पी पर उठ रहे हैं मायावती पर उठ रहे हैं भाई भतीजावाद परिवारवाद का जाईट तो पर एक सवाल पूछे जाएंगे क्योंकि पार्टिया एक दूसरे पर परिवारवात का आरुप तो लगाती रही हैं लेकिन अब खुल कर अगर चीज़ें सामने आती हैं तो सवाल उठने लाजमी और सवाल पूछने भी बनता है लेकिन चर्चा की शुरबात करेंगे हरिश्चन जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं पूर वाइस हैं लेकिन उस प्रदेश कार्याले में राष्टे नेताओं की चली बैठक करीब दो घंटा खत्म हो चुकी है नेताओं का निकलने का सिलसला शुरू है और बस्पा प्रमायावती अपने घर जा चुकी है इस बैठक में सबसे आहम खास बात ये था कि चुनाओं को बाइलेट पेपर से कर राष्टे उपाद्धेश बनाया है दानी सली जो सांसद हैं उनको लोग सभाग का नेता चुना गया है ये तीन चीजे आज बैठक में मुख रहे इसके अलावां आने वाले उप्चुनाओं को लेकर के भी चर्चा हुए क्या सब लोग मिलके काम करना पड़ेगा सब लोग मिलके खरके करना कड़ेगा कोई खास पेर बदल नुगा आकासा को ये नेशनल कोईनिये बना दिया है और आनाद जी के लिए राष्टी उपातिक्स बनाया है उप्टुनाव होने हैं संग्ठन में बिक्तार यानिया जो में चुनाव पार्डी अकेले लेगी एंजी ने इलेक्षिन के पाद पूरो समच्छा कियो जो ती उसमें कुछ रदो बदल किया पार्लामिन में कुम्रदान शरीवा और हम्मत नहीं हारनी है संग्ठन को बताया कि हमें दोबारह मेहनद करके 2022 जीत रहा है और हम्मत नहीं हारनी है गड़वंधन को लेकर चर्चा हुई उन्होंने बताया कि हम कैसे अलग हुए तो ये पंकच लगातर बातशीत कर रहे थे इस बैठक के बाद नेताओं से लेकिन सवाल फिर वही है कि बहुजन से परिवार तक इस डिवेट लगातार हम इस पर कर रहे हैं सवाल भी लगातार जाहिर तोर पर उठ रहे हैं ब्यस्पी पर मायावती पर लेकिन एक बार फिर से महरिश्चन जी के पास चलता हूँ मेरे साथ हो जुड़े होएं पूरवा आपको लगता है कि जो एक बड़ी जिम्यदारी दी गई है कितना आसान और कितना मुश्किल होगा उनके लिए मायवती जिसको चाहें रास्ट्री उपाध्यक्ष बना दें रास्ट्री समयनवग बना दें एक केवल मैंने कहा कि अपने परिवार तक सिमित रह गई है और इस पार्टी के मैं असपर सुप से कहना चाहूं मायवती की केवल इक्षा है धन अर्जित करना दूसरी बात है मैंने इसका नाम अब बधुजन हिताए के बजारा कश्या रख देना चाहिए मायवती हिताए मायवती सुखाई हो जाना चाहिए एक गलत नाम है तो यह है कि यह क्या कर पाएगी हो तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि इसका अंत जो है पांच साल के बाद आप देखेंगे कोई कोई बसपा का मायवती का नाम लेवा नहीं रहेगा जिस तरह से भारत की राजनाईतिक परस्तितियां बदल लई हैं और यह तो और भी अच्छा हुआ कि मायवती ने अखिले स्यादों से जिनके बलबूते पर दस लोग सभा में अपने सांसत बेश सकी उन से भी अपना कटी कर ले उन से भी समझा होता तोड़ दिया तो केवल वो केवल जैसे मैंने का था कि केवल इनका मकसद एग था कि जो बाई एलेक्शन में हम कंडिडेट को ने तो एक है का आपने देखा होगा कि इनके किस तरह से ख्याती प्राप्त लोग सांसत चुने गए मैं हम मेरे हम जिला चुमा हुआ है वहां के सांसत अतुल राय हैं जो बलादकार की हैं जिनको अभी कोट ने चौदर दिन ने आई कहरासत में बजी है कोई हत्यारा है कोई डकायत है कोई बलादकारी है तो अब बलादकारी हत्यारे डकायत बहुजन की रक्षा करें यही त हासिये पर पहुंच गए हैं, इनको कोई पूछने वाला नहीं है, जो कभी इनकी खनक थी, तो इस तरह से यह तो इनका, यह तो गए, वो कहते हैं, पूरम में हमारे कहते हैं ने की, बांड बांड गई लगा, तीनात का पगा भी ले गई ले, तो यह तो गई ही, वली तो चम कि खून पसीना लगा कि बोजन समाज पार्टी को बना, उनको एकएक करके अपनी सत्ता कायम करने बेवी अपनी परिवार की सत्ता कायम करने के लिए, इन् evapor कर ले अपने निकाल बाहर कर दिया, आपने देखा होगा कि इनके आँँ कोई भी पड़ा लिखाया आदमी नहीं है जै इनकी खुद काबिलियत है कि ये कागज बांच बांच के बताए रास्री हस्तर के अपने को नेता कहती है और कागज बांच बांच के पढ़ती है मैं समझता हूँ दस्वी पास का लड़का भी अगर कह दिया जा तो ये एक स्ट्रमपोर वासनर कर सकता है लेकिन हरिश्चन जी कितनी काबिलियत है योग्यता वो तो रोज दिखाए जी जी तो क्या ये मान लिया जाए कि अब ब्यस्पी में नेताओं की कमी हो गई है नेता कोई बचे नहीं है एक परिवार तक ये सिमित रह गया है अगर ये चीज मायावती समझ रही है कि आने वाले वक्त में अगर ये भाई भतिजाबाद परिवारबाद इस तरीके से पार्टी पर हावी रहा तो इसके नुकसान भी हो सकते हैं तो सब कुछ समझते हुए भी फिर ये फैसले क्यों लिये जा रहे हैं बेस्पी के तरफ से ये तो इन से सवाल करिए निया कि क्यों ले रही हैं ये किसी तरह से आप क्या समझते हैं रामड को क्या हुआ रामड जब अपने सारे भाई बती जे सब के सब के मरवा करके आखीर में अकेले बचा था तो वो क्या करते हैं विपरित काले विपरित काले विपरित काले विपरित बुद्धी जिस तरह के है ने तो इस तरह की विपरित बुद्धी वाली बात है तो इनकी सोच बस इतने तक रह गई है देखिए जो बाबा साब मेट कर थे वो स्टेट्समान थे पूरे समाज के बार में आइन्य वैंउटाय. इतनी दूसवारियों इतनी मुसीबति और बाबासाईबो ने समाज समाज की जए Alors समाज को बाबासाईबों कि निलाम करती हैं इसके अलामा कुछ नहीं है सवाल मेरा सर ये है कि जो एक परंपरागत वोटर था जो धीरे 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 खिसकता चला गया साल दर साल आपको क्या लगता है उसके पीछे की वज़े क्या ये भी एक बड़ी वज़े रही है पार्टी को कमजोर करने की तरप्रदेश मागर हम देखें तो देखिए जब से मायवती जी ने बसपा की बाग दोर समाली है आप पीछे की इतिहास को मुड़ करके देखिए जितने लोगों ने बसपा के दलित समाज के पीछी समाज के लोगों ने जिस तरह से बसपा को बनाया इन्हों ने सत्ता पर कबज़ा करते ही एक एक को खिड़की के रास्ते बाहर खेंग दिया चाहे राम लख्यन बर्मा हो राज बहादूर हो या इदर जंग बहादूर हो गए रहे हैं बहुत पुराने लोगों का भी मुझे नाम याद है उनको निकाला दूसरी तेसरी खेप में हमेशा निकालने का काम करत हैं और जो इनसे पैसा नहीं देता है अक्सर आपने देखा होगा नसीमुदिन सिदी की नहीं आरोप लगाया स्वामी प्रसाद माउरिया ने लगा अपनाम को तो हजारों किस्ते साइक दर्जनों महत्वण नेता हैं जिन्होंने इनके उपर पैसा वसूली का आरोप लगा यह अनपड़ और उठा चाप लोगों को अपने इर्द गिर्द रखती हैं ताकि इनसे प्रस्ना कर सके तो वह तो इसे इनके पार्टी में आप देखेंगी मुझे याद है अभी उत्तरप्रदेश सरकार में दारा सिंग चौहान है पीछली लोग सभा में इनके पार्टी क बुखसभा में होते थे इस तरह से तो सब एक एकर करके इनकी पार्टी की इनकी लोव-लालच के कारण एक एकर करके पार्टी छोड़ते गए तो ओ तो देखिए अब तो अंतिम सासे लेगारा अब इसको भगमान भी इस पार्टी को नहीं बचा सकता जो जिस तरह से एक कि चलते चलते अपने भाई भतिजों को कुछ रास्वी उपाध्यक और रास्वी समन्यक बना तो कुछ तो बचारों के आगे पीशे नाम लिखने के लिए होगा नहीं तो क्लास थ्री के इंपलाई थे कौन पूछेगा इनको बहुत शुक्रिया